NIOS की ओर से मैं डॉक्टर ज्ञानदेव मणि त्रिपाठी आप सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ। डीएलएड संबंधी आज की इस चर्चा में हम पाठ्यक्रम संख्या 502 की दसवीं इकाई, जिसका शीर्षक है जनजातीय बच्चों का शिक्षण सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य, उस पर चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि जनजातीय बच्चों का शिक्षण और उनके सांस्कृतिक संदर्भ का अर्थ क्या है। हम या आप जिस स्थान पर रहते हैं, जिस परिवेश में रहते हैं, उस परिवेश से जो कुछ हम ग्रहण करते हैं, जो सीखते हैं, जिस संस्कृति में हमारा जीवन बीतता है, बड़ा होता है, हम बच्चे से बड़े होते हैं, बूढ़े होते हैं, वही हमारा वास्तविक संदर्भ होता है जिसमें हमारा सीखना हो सकता है। जनजातीय बच्चों का शिक्षण इसलिए आज हमारे लिए चुनौती है क्योंकि हमने गंभीरता से यह जानने की कोशिश नहीं की शायद कि जनजातीय बच्चों का हमारे द्वारा रची गई शिक्षाई व्यवस्था में शामिल या दाखिल होना क्यों संभव नहीं हो पा रहा है। बड़ी संख्या में इनके मुख्य धारा में या शिक्षा की जो वर्तमान व्यवस्था है उसमें शामिल नहीं होने के कारण जो हमारा लक्ष्य है, जहाँ हम चाहते हैं कि हमारे देश के सभी बच्चे विद्यालय पहुँचें, वहाँ कम से कम आठवीं तक की पढ़ाई करें, वह पूरा नहीं हो पा रहा है। यह करने के लिए या यह समझने के लिए जरूरी है कि हम उन मुद्दों की पहचान करें जिनके कारण जनजातीय बच्चे या जनजातीय समुदाय के बच्चे हमारी स्कूली दुनिया में शामिल नहीं हो पा रहे हैं और आज की उनकी स्थिति क्या है। एक तो कम साक्षरता दर का होना, दूसरा विद्यालयों में इनका कम नामांकन तथा उच्च ड्रॉप आउट। एक तो इनका एडमिशन कम होता है और बहुत तेजी से ये ड्रॉप आउट होते चले जाते हैं। कक्षा की भाषा का घर की भाषा से एकदम भिन्न होना, हमारी जो विद्यालयों की भाषा है वह इनकी अपनी जुबान या जिसे कहिए कि इनकी अपनी जो भाषाएँ हैं उससे भिन्न है, तो इसलिए भी इनका ठहरना या रुक पाना थोड़ा कठिन होता है। भाषाई कठिनाई के कारण अधिगम का निम्न स्तर होना, जिस बात को आप समझेंगे ही नहीं, जो बात आपकी भाषा में है ही नहीं, जिसे आप समझ ही नहीं सकते, तो उसमें तो आपका सीखना हो ही नहीं सकता। यह तो एक सामान्य सा नियम भी कहता है। जनजातीय बच्चों के प्रति विद्यालय में नकारात्मक धारणा का होना, हम बहुत संजीदगी से यह समझने की कोशिश नहीं करते कि हमारे ये बच्चे आखिर सीख क्यों नहीं पाते। हम यह समझने और जानने की प्रक्रिया में यह भूल जाते हैं कि बच्चों की भाषा और विद्यालय की भाषा में जो द्वंद्व है वह इनके सीखने को या अधिगम को प्रभावित कर रहा है। लेकिन हम एक नकारात्मक धारणा बना लेते हैं कि ये बच्चे सीख ही नहीं सकते, ये बच्चे पढ़ ही नहीं सकते। तो यह जो थोपी हुई असफलता है इनके ऊपर और जिसके कारण इनकी नकारात्मक आत्मछवि बनने लगती है, ये बच्चे भी धीरे धीरे कुंठित होने लगते हैं। जब हम इनको बार बार कहते हैं कि अरे, ये तुम्हारे वश का नहीं, ये तो तुम कर ही नहीं सकते, ये तो तुम सीख ही नहीं सकते तो धीरे धीरे उनको भी ये लगने लगता है कि अब ये हमारे बूते की बात नहीं है। और इनके लायक जिस तरह की सुविधाएँ हमको अपने विद्यालयों में रखनी चाहिए, शायद उसकी भी कमी हमारे कई स्कूलों में है। और जो समुदाय है, जिस समुदाय से ये आते हैं पढ़ाई करने के लिए और जिन परिवारों से ये आते हैं, उनकी जो आर्थिक स्थिति है, वह भी एक बड़ा कारण है जो इनको विद्यालय आने से एक तरह से रोकती है। क्योंकि अभी भी उन परिवारों में जिनकी आर्थिक दशा ठीक नहीं है, वहाँ हाथ का अर्थ कमाने वाले हाथ से है। इसलिए भी वो नहीं चाहते हैं कि उनके बच्चे स्कूल में दाखिल हों और वहाँ जाके पढ़ाई लिखाई करें। तो एक आर्थिक कारण, बड़ा कारण है जो जनजातीय बच्चों को स्कूल में दाखिला लेने से या वहाँ ठहरने से रोकता है। यदि उन्होंने दाखिला ले भी लिया तो बहुत दिन तक वहाँ रुक नहीं पाते। जो विद्यालय की भाषा है और जनजातीय बच्चों की भाषा है, उस पर एक बार फिर से लौटने की आवश्यकता है। आप इसको बहुत अच्छी तरह से अपनी स्वाध्याय सामग्री में दिए गए चित्र के माध्यम से समझ सकते हैं, जिस चित्र में बहुत ही अच्छे ढंग से ये समझाने की कोशिश की गई है कि कैसे वर्चस्वधारी वर्ग की भाषा एक ऐसे मज़बूत पुल का काम करती है जिसमें आप आराम से इस पार से उस पार जा सकते हैं, जबकि दूसरी तरफ़ जो इन जनजातीय बच्चों की भाषा है, वह किसी तरह के सेतु का काम नहीं करती, यानी इस भवसागर को, शिक्षाई भवसागर को पार करने में वह किसी भी तरह की भूमिका नहीं निभा सकती, बल्कि उन बच्चों का डूबना लगभग तय हो जाता है। तो भाषा की इतनी बड़ी भूमिका को स्वीकार करते हुए जब हम जनजातीय बच्चों के शिक्षण की बाबत या उनके बारे में कुछ करना चाहते हैं, कुछ निष्कर्ष निकालना चाहते हैं कि आखिर ये बच्चे सीखेंगे कैसे और जो स्कूली दुनिया है हमारी, जो विद्यालय की संरचना है, उसमें कैसे शामिल होंगे, तो सबसे पहले तो हमें मातृभाषा को शिक्षण के माध्यम के रूप में प्रयोग करना होगा, क्योंकि जो भाषा इन बच्चों की है, जिसको ये घर में बोलते और बरतते हैं, उस भाषा को ही स्कूलों में इनके सीखने का माध्यम बनाना होगा। केवल कुछ शब्दों को बना देना उचित नहीं होगा। हम क्या करते हैं कि किसी भी भाषा के कुछ शब्द उठा के और अपनी जो शिक्षाई भाषा है उसमें शामिल कर देते हैं और कहते हैं कि हाँ हाँ बच्चों के सीखने लायक हमने माहौल बना दिया। कई बार हम एक गलती और करते हैं कि हम एक विषय के रूप में उस भाषा को पढ़ा देते हैं और कहते हैं हाँ हाँ ये काम तो हो गया। ऐसा है कि बच्चे अपनी मातृभाषा का दो कौशल तो साथ लेके आते हैं। चार कौशलों में जो जिसे हम सुबोपल्ली कहते हैं, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, इसमें से दो कौशल तो बच्चा अपनी मातृभाषा का लेके आता है अपने साथ, सुनता हुआ आता है, बोलता हुआ आता है। जब वो विद्यालय में दाखिल होता है तो हमारी ज़रूरत यह है कि हम उसको लिखना और पढ़ना सिखा दें। तो अपनी मातृभाषा के दो कौशलों से लैस एक बच्चा आता है और यहाँ जब उसको एक नई भाषा मिलती है तो होता यह है कि उसको चारों कौशल फिर से सीखने पड़ते हैं। वह सुनता नई भाषा है, बोलने की कोशिश नई भाषा की करता है या सीखी हुई भाषा की करता है, पढ़ने की कोशिश नई भाषा की करता है और लिखने की कोशिश नई भाषा की करता है। तो ऐसे में मातृभाषाओं को शिक्षण का माध्यम बनाने की ज़रूरत है, न कि एक विषय के रूप में उसको पढ़ाया जाना। दूसरी और महत्वपूर्ण बात यह है कि हमारी पाठ्य पुस्तकें राज्य या राष्ट्र के स्तर पर बनती हैं। तो आमतौर पर जब राष्ट्रीय स्तर पर पाठ्य पुस्तकें बनती हैं तो हम राष्ट्र को ध्यान में रख के, राष्ट्र की की छवि को ध्यान में रख के, राष्ट्र की विविधता को ध्यान में रख के पाठ्य पुस्तकों में सूचनाओं और ज्ञान का समावेश करते हैं। राज्य स्तर पर जब इसका विकास हम करते हैं तो हमारी कोशिश होती है कि राज्य में की जो विविधता है उसको हम समेटें। लेकिन कभी ऐसा हुआ नहीं है कि हम जनजातीय समाज की विशिष्टता को ध्यान में रखते हुए अपनी पाठ्य पुस्तकों की रचना करें। तो इसलिए हमारी जो पाठ्य पुस्तकें वर्तमान में उपलब्ध हैं या जिन पाठ्य पुस्तकों को पढ़ के हम सब भी बड़े हुए हैं या जिनको पढ़ाने लिखाने का काम आज हम कर रहे हैं उनका बहुत जुड़ाव इन जनजातीय समाजों से नहीं है। या यूँ कहिए कि हमारी पाठ्य पुस्तकों में जनजातीय समाज की छवि उस तरह से दिखाई नहीं देती जिससे एक बच्चा जो उस समाज से आता है वह इन पाठ्य पुस्तकों के साथ अपने को जोड़ सके। जब पाठ्यपुस्तक में हमारे कोई पर्व, हमारे आसपास का कोई शब्द, हमारे आसपास का कोई लोक उत्सव, हमारे आसपास की कोई लोक कथा, हमारे आसपास की कोई लोकोक्ति दिखाई देती है तो लगता है कि अरे ये तो हमारी बात है, हम तो पहले से इसको जानते हैं। तो इसलिए जो स्थानीय ज्ञान है उसका अधिगम शिक्षण प्रक्रिया में शामिल किया जाना बहुत जरूरी है और वह स्थानीय ज्ञान इस जनजातीय समाज का ज्ञान हो तो और भी अच्छा। हम लोगों के साथ एक कठिनाई और भी है कि हम पाठ्य पुस्तकों को सीखने का एक साधन नहीं मानते, हम उसको पहला और अंतिम साधन मान लेते हैं कि जो किताबें हमको दी गई हैं यही पढ़ा देना है, इसका अभ्यास करवा देना है और पढ़ाई लिखाई का काम समाप्त। वास्तव में किताबें एक साधन है सीखने का। इन किताबों के सहारे हम यदि जनजातीय समाज को समझने की कोशिश करते हैं तो हम ये तो समझ ही जाएँगे कि हमारी पाठ्य पुस्तकों में कौन-कौन सी ऐसी बात है जो जनजातीय समाज की बात तो है लेकिन हमारी पाठ्य पुस्तक की बात नहीं है। तो जब हमने इस गैप को पहचान लिया कि हमारी किताब और उस जनजातीय समाज के बीच क्या गैप है, क्या खाई है, तो इसके पाटने की कोशिश भी हम ही को करनी पड़ेगी। यह कोशिश तो राष्ट्रीय स्तर पर और राज्य स्तर पर नहीं हो सकती। तो स्थानीय स्तर पर यह पहल हम शिक्षकों को करनी पड़ेगी कि हम इन बच्चों को जो हमारे पास आते हैं, उनके समाज को, उनकी भाषा को, उनके लोक ज्ञान को, उनके आसपास उपलब्ध उनकी लोक सामग्री को समझ सकें और पहचान सकें। तो कक्षा अधिगम में जहां हम पढ़ाने लिखाने का माहौल बना रहे हैं, वहां कक्षा अधिगम में लोक सामग्री जो उनके जीवन में रोज रोज उपयोग में आती है, हम उसी को लोक सामग्री कह रहे हैं, उसका उपयोग कर सकें। सामाजिक सांस्कृतिक ज्ञान वाली बातें जो उनके समाज की है, उसको हम पाठ्यपुस्तकों का एक तरह से हिस्सा बनाएं। पाठ्यपुस्तकों का हिस्सा केवल छाप देने से नहीं बनने वाला है।
प्रकाशित कर देने से नहीं होता है, बल्कि पाठ्यपुस्तकों का हिस्सा जब हम पाठ्यपुस्तकों पर चर्चा कर रहे होते हैं किसी पाठ पर तो उनके जो सामाजिक सांस्कृतिक ज्ञान है उसका उपयोग जब करने लगते हैं, इसका अर्थ है कि वो हमने पाठ्यपुस्तकों से उसको जोड़ के देखा। हम मान लीजिए दीपावली की चर्चा करते हुए उनके किसी स्थानीय पर्व की चर्चा कर रहे हैं तो यह एक जुड़ाव दिखाता है उस समाज के साथ। शिक्षकों द्वारा बच्चों की मातृभाषा, जिस बच्चे को बच्चा बोलता हुआ आता है, एक तो उसे सम्मान देने की कला हमें आनी चाहिए। हम सीखें कि एक बच्चा अपनी मातृभाषा में जो कुछ सीख के आता है, जो अनुभव लेके आता है, उसे हम अपनी कक्षाओं में सम्मानित करें। ये न कहें कि जो तुमने सीखा है वो ठीक चीज़ नहीं है या वो सीखने की चीज़ नहीं है, इसको भूल जाओ तब नया सीखेगा। और विद्यालयीय क्रियाकलापों में समुदाय को यदि हम शामिल नहीं करते हैं, इस समुदाय के लोगों को, तो एक तो समुदाय ये नहीं जानेगा कि विद्यालयों में क्या हो रहा है, और विद्यालय में यदि कुछ हो रहा है जिससे हमारा समुदाय परिचित नहीं है, तो फिर वो समुदाय आपकी कोई मदद नहीं कर सकता है। वो मदद तभी करेगा जब वाकिफ हो कि आपके यहाँ क्या हो रहा है। तो एक तो हमें उनको विश्वास में लेने की आवश्यकता है, और उनके जनजातीय बच्चों के पढ़ाने लिखाने का जो माहौल है, जो सांस्कृतिक समावेशन है उनका, वह यदि हम करना चाहते हैं तो हमें सबसे पहला काम करना होगा कि उनके परिचित बिंदुओं से शुरुआत करें हम, जो वो जानते हैं। मान लीजिए हम कोई फल पढ़ाना चाहते हैं, सेब है, हो सकता है कि जनजातीय बच्चा सेब को कुछ और कहता हो, तो ऐसी स्थिति में जो परिचित दुनिया है उनकी, उस दुनिया से हम उसकी शुरुआत करें। मातृभाषा द्वारा सीखे गए ज्ञान व कौशल दूसरी भाषा सीखने में, दूसरी भाषा के सीखने में दक्षतापूर्वक स्थानांतरित हो जाते हैं, इसे हमें ध्यान में रखने की जरूरत है। और एक भाषा की बुनियाद इतनी मजबूत हम रखें जो है जनजातीय बच्चों के पास, ताकि वो दूसरी भाषा को आसानी से सीख सकें। और हम अपनी पढ़ाई लिखाई में उनके समुदाय के सामाजिक सांस्कृतिक तत्वों को शामिल करें, जैसे उनके कृषि उद्योग, भोजन की आदतें, वेशभूषा, उनके द्वारा पहने जाने वाले गहने, धार्मिक विश्वास और प्रथाएं, जीवन चक्र, जन्म, विवाह, मृत्यु, स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, मूल्य तथा सामाजिक नॉर्म्स, सामाजिक राजनीतिक संगठन। हर जनजातीय समाज किसी न किसी ऐसे सामाजिक संगठन द्वारा संचालित होता है, उसकी एक प्रक्रिया होती है। व्यवसाय तथा जीवन की गुणवत्ता, ये मिलजुल के जो सामाजिक सांस्कृतिक तत्व बनाते हैं जनजातीय समाज का, उसे ध्यान में रखते हुए हमें उन लोक सामग्रियों का उपयोग भी करना चाहिए जिसमें उनकी सांस्कृतिक कहानियाँ, स्थानीय कविताएं, गीत, उनके वेशभूषा, पेंटिंग और डिजाइन, ग्रामीण सांस्कृतिक गणित, इनके पास गणित सीखने के भी अपने तौर तरीके हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के जनजातीय समुदाय के बच्चों के शिक्षण हेतु इस तरह की जो लोक सामग्री हमें मिलती है उसका समावेश हमें करना चाहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस परिचर्चा को सुनने के लिए। धन्यवाद।